क्या आप बहुत सारी स्ट्रैटेजी यूज़ कर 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 थक गए हो, किसी में भी सफलता नहीं मिल रही है? क्या आप स्टॉक मार्केट में नए हो और आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है, फिर भी आप स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना चाहते हो? तो आज की स्ट्रैटेजी आपके लिए, जिसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, एक छोटा सा बच्चा भी अगर इसे सीख ले तो स्टॉक मार्केट में कहीं का कहीं पहुंच जाएगा। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल magical trading. फ्रेंड्स, हर शनिवार की तरह इस शनिवार भी लेकर आ गए हैं bank nifty की एक बेहतरीन सी स्ट्रैटेजी, और इस स्ट्रैटेजी की खासियत यह है कि इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। एक छोटा सा बच्चा भी इसमें आराम से पैसे कमा सकता है। और अगर आप बहुत सी स्ट्रैटेजी यूज़ कर कर थक गए हो कि कहीं पे भी आपको वो सक्सेस रेट नहीं मिल रहा है जो आप चाहते हैं, तो इस स्ट्रैटेजी को ट्राई करके देखना। और अगर आप स्टॉक मार्केट में एकदम नए हो तो भी ये स्ट्रैटेजी आपके लिए है, क्योंकि ये सबसे आसान स्ट्रैटेजी में से एक है। दोस्तों, renko के ऊपर से हमने पिछले हफ्ते से सीरीज चलाई है और renko chart पर bank Nifty option के लिए ये पार्ट टू है। एक एक पार्ट हम बेहतर से बेहतर लाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जो भी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उनको स्टॉक मार्केट से पैसे कमाने में आसानी हो। दोस्तों, आप लोगों की वैसे ही बहुत सारी डिमांड पहले से थी कि option trading का कोर्स आपको magical trading से सीखना है, तो इसके लिए हमने magical trading का एप्लीकेशन बना के डिस्क्रिप्शन के लिंक में डाल दिया है। वहां से वो एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और वहां आपको दो कोर्स मिल जाएंगे, option trading और प्राइस एक्शन का। अभी वैसे भी दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट चल रहा है, तो मौका अच्छा है, जो कोर्स पसंद हो आपको वहां से परचेस कर लीजिए। आज की स्ट्रैटेजी हम सबसे पहले बोर्ड पर समझेंगे, उसके बाद ऑन स्क्रीन देखेंगे कि ये स्ट्रैटेजी किस तरह से वर्क करती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्ट्रैटेजी। फ्रेंड्स, हम renko chart के ऊपर ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बनाया है, एंड स्क्रीन पर आप देख लीजिएगा, जो पार्ट वन है उसमें renko chart को बहुत डिटेल में हमने बताया है। इसमें हम शॉर्टकट में बताएंगे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो renko chart क्या है वो शॉर्ट में समझते हैं। फ्रेंड्स, मार्केट जिस पोजीशन पे हो वहां से आपने जो भी ब्रिक साइज, यहाँ पे ब्रिक्स रखे जाते हैं, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, या एक के नीचे एक, एक के नीचे, जो हरे रंग के ब्रिक्स होते हैं वो ऊपर की ओर जाते हैं और जो रेड वाले ब्रिक्स होते हैं वो नीचे की ओर आते हैं। हरे वाले जो ब्रिक्स होते हैं, आप उसमें अगर 20 का साइज लगाए हो तो एक ब्रिक जो होता है वो 20 पॉइंट का होता है। ये 20 पॉइंट का एक ब्रिक होता है और यहाँ से फिर वो 20 पॉइंट बढ़ जाए तो एक ब्रिक और बन जाएगा। तो ये प्राइस पर चलता है। फिर और 20 बढ़ जाए तो ये और पर चल जाएगा। और जो रेड कलर का होता है वो माइनस ट्वेंटी उसका साइज होता है। तो जिस पोजीशन से वो माइनस ट्वेंटी होता है तो वो नीचे की ओर आता है और रेड कलर का बनता चला जाता है। अगर और 20 पॉइंट नीचे आए तो वो और एक ब्रिक्स बना देगा और उससे भी एक 20 पॉइंट बने तो एक ब्रिक और बना देगा। तो ये टोटल हमको सिर्फ और सिर्फ प्राइस बताता है कि 20 पॉइंट ऊपर जा रहे हैं या 20 पॉइंट नीचे आ रहे हैं। अब ब्रिक साइज हमने 20 रखा है इसलिए ब्रिक, अगर आप 10 रखते तो एक ब्रिक 10 का बनेगा। तो ये जो है ये डब्बे डब्बे ये ब्रिक्स हैं। तो जो ग्रीन कलर के होते हैं वो आपको पॉजिटिव पॉइंट्स दिखाते हैं और जो रेड कलर के होते हैं वो नेगेटिव पॉइंट्स दिखाते हैं। तो उम्मीद है कि renko chart जो हमने शॉर्ट में बताया वो आप समझ गए होंगे। डिटेल में देखना है तो एंड स्क्रीन में वीडियो रहेगी, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हमने renko chart समझ लिया, आज की स्ट्रैटेजी क्या है। हमको क्या करना है, bank nifty में जो भी प्रीमियम 300 350 के ऊपर का हो उसको आपको चार्ट लगा लेना है। चार्ट में टाइम फ्रेम रहेगा 5 मिनट का। renko chart ले लेंगे आप, उसमें ब्रिक साइज आप कर देंगे 20 का। फिर एक इंडिकेटर लेंगे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, 20 पीरियड का रहेगा और उसको कलर कर देंगे आप रेड। फिर एक और इंडिकेटर ले लेंगे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 10 पीरियड का, उसको कर देंगे आप ग्रीन। बस दोस्तों इतना सिंपल सा सेटअप है। फिर से एक बार बता देते हैं, bank nifty का कोई भी प्रीमियम 300 के ऊपर का हो, जितना आप आईटीएम में लेंगे उतने ज़्यादा तेजी से आपको प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे इस स्ट्रैटेजी में। टाइम फ्रेम आपको रखना है 5 मिनट का। renko chart लगा देंगे, 20 रहेगा उसका brick size. Exponential moving average आप ले लेंगे 20 पीरियड का, कलर कर देंगे रेड, और एक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज ले लेंगे 10 पीरियड का और उसको कलर कर देंगे ग्रीन। अब इतना सेटअप लगने के बाद किस तरह से हम ट्रेड लेंगे वो देखते हैं। फ्रेंड्स, बोर्ड पर हमने चार्ट बनाया है समझाने के लिए, हम ऑन स्क्रीन अच्छे से और समझ जाएंगे। यहाँ देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। फ्रेंड्स, ये जो रेड कलर की लाइन है वो है 20 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, और ये जो ग्रीन कलर की लाइन है वो 10 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। अब जब भी renko chart को हम देखते हैं, ग्रीन ब्रिक्स बन रहे हैं और उस कंडीशन में हमको ऐसी कंडीशन मिलती है कि ग्रीन लाइन ने रेड लाइन को क्रॉस कर गया है, तो इमीडिएट हम बाय कर लेंगे। हम कॉल और पुट जिसका भी चार्ट लगाए होंगे वहां पे अगर हमको ये कंडीशन मिलती है तो हम बाय करेंगे। सेल कहाँ पे करेंगे? सेल करेंगे हम जब रेड वाली लाइन ग्रीन लाइन के ऊपर होती है तो सेल करेंगे। तो जब भी आप ये चार्ट लगा लो और आपने बाय कर लिया तो जब भी एक एक ब्रिक्स बनता चला जाएगा तो आपको पता चलेगा कि आपके 20-20 पॉइंट कितना, एक एक ब्रिक्स पर आपका 20 पॉइंट्स बढ़ रहा है। तो जब आप ऐसा करेंगे तो आप जहां पे भी बाय करेंगे उसकी पिछली वाली ब्रिक्स के लो पर आप एसएल लगा लीजिए और एक एक ब्रिक बनता जाता है तो एसएल आप ट्रेल करते जाइए उसके लो पर, हर ब्रिक के लो पर आप एसएल को ट्रेल कर सकते हैं और जहां तक जाए मैक्सिमम प्रॉफिट उठाने की कोशिश करना है। फिर उसके बाद जब भी रेड वाली लाइन ग्रीन वाली के ऊपर चल जाती है तो आपको सेल सिग्नल मिलता है। आप चाहे तो वहाँ पे सेल कर सकते हैं, जहाँ पे भी ये मिलेगा वहाँ पे आप सेल कर दीजिएगा। उसके एक ऊपर वाले पर आप एसएल लगाइए और उसको ट्रेल करते हुए मैक्सिमम प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये बाय और सेल का थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, मैं आपको बता देता हूँ फिर से एक बार। जैसे ही ग्रीन लाइन ऊपर गई रेड लाइन के, आपको बाय सिग्नल मिलता है, आपको ग्रीन ब्रिक्स है वहीं पे खरीद लो, उसकी पिछली वाली ब्रिक के लो पर आप एसएल लगा लो। चार्ट में ही आप देख सकते हैं कि एक एक ब्रिक बनता जाएगा और उसके लो को नेक्स्ट लो के ऊपर आप ट्रेल करते चले जाओ मैक्सिमम प्रॉफिट उठाने के लिए। सेम ऐसे ही अगर आप सेल करते हैं, कॉल या पुट को सेल सिग्नल मिला और आपने सेल कर दिया है, तो आपको क्या करना है कि उसकी पिछली वाली ब्रिक्स के हाई पर आपको एसएल लगाना है और एक एक ब्रिक्स को नीचे उसके हाई के ट्रेल करते जाना है और मैक्सिमम प्रॉफिट उठाना है। तो दोस्तों उम्मीद है ये स्ट्रैटेजी आपको समझ में आ गई होगी, नहीं भी आई है तो ऑन स्क्रीन हम जाएंगे, वहां पर आप इसको डिटेल में देख सकते हैं, आराम से सब कुछ समझ में आ जाएगा। लेकिन दोस्तों कुछ बातें आप लोगों को बताना चाहते हैं कि अगर आप ब्रोकरेज से परेशान हो तो पेटीएम मनी आपके लिए लेकर आया है मात्र दस रुपये का पर ऑर्डर फ्यूचर एंड ऑप्शन। आप अगर डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो पेटीएम मनी में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऑप्शन की लिंक से अगर आपने डीमेट अकाउंट ओपन किया और मात्र एक ट्रेड किया तो आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे हमारे स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में। और अगर आप चाहते हैं कि जीरोधा, अपस्टॉक, Angel One में डीमेट अकाउंट ओपन करना तो उसकी लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहां से आप डीमेट अकाउंट ओपन करिए और मात्र एक ट्रेड करके हमारे साथ हमारे स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए। दोस्तों अगर आप सोशल मीडिया पर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप हमारे साथ में सोशल मीडिया पर जुड़ सकते हैं। और एक चीज़ की सावधानी आप लोगों को बताना चाहते हैं कि बहुत लोग सोशल मीडिया के नाम पर फ्रॉड कर रहे हैं। magical trading का डुप्लीकेट टेलीग्राम चैनल बना रखा है और लोगों से पैसे मांग के ठगते हैं, तो आप लोग बिल्कुल मत जाइए। हमारा अट्ठारह हज़ार के ऊपर सब्सक्रिप्शन है, आप हमारे ओरिजिनल चैनल को ही सब्सक्राइब करिए। तो चलिए हमने बोर्ड पर समझ लिया, अब ऑन स्क्रीन देख लेते हैं ये स्ट्रैटेजी किस तरह से वर्क करती है। तो चलिए देखते हैं।
फ्रेंड्स, ये हमने 35,900 का पुट का चार्ट लिया है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगाया है। हम ले लेंगे renko chart को और renko chart के सेटिंग में जाकर ब्रिक साइज 20 कर देंगे।
तो अब जो ये ब्लॉक है, एक एक ब्लॉक वो ट्वेंटी का है। अब हम देखेंगे मूविंग एवरेज को। मूविंग एवरेज ट्वेंटी ले लेंगे और उसको एक्सपोनेंशियल कर देंगे और वो रेड कलर का रहेगा। दूसरा एक मूविंग एवरेज ले लेंगे जिसमें टेन पीरियड कर देंगे और उसका कलर एक्सपोनेंशियल कर देंगे और कलर उसका ग्रीन कर देंगे। तो अपना सेटअप तैयार हो गया। अब ये जो ब्लॉक्स बने, ब्रिक्स बने हैं वो ट्वेंटी के हैं, एक एक ट्वेंटी पॉइंट्स के हैं। तो जहाँ पे सिग्नल मिलता है, देखिए अभी मार्केट क्लोज हो गया था तो ये यहाँ पर हमको सिग्नल मिला था। हम उसकी पिछली कैंडल के लो पर अगर स्टॉप लॉस भी लगाते हैं, अभी तक तो स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है और लगभग सौ पॉइंट इसने दे दिए हैं। तो ट्वेंटी पॉइंट का स्टॉप लॉस है, कभी हिट भी हो गया कोई बात नहीं, प्रॉफिट ऐसे स्टॉप लॉस आप ट्रेल कर सकते हैं। जैसे जैसे एक ब्लॉक बनते जाता है तो आप उसके ऊपर वाले ब्लॉक के लो पर स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। अब यहाँ सेल सिग्नल मिला, आप उसके ऊपर वाले पे ट्रेल करिए, ये स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो गया, फिर भी आपको दस पॉइंट तो ये दे ही देगा। फिर से मौका मिला, फिर आपने सेल किया और ऊपर स्टॉप लॉस लगाया और ये देखिए सौ से ज़्यादा पॉइंट का आपका प्रॉफिट। तो कभी आपके बीस पॉइंट के स्टॉप लॉस हिट होंगे, इसमें कोई बात नहीं, लेकिन जब जब वो प्रॉफिट देगा तो चालीस पॉइंट, साठ पॉइंट, सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट इस तरह से वो देगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मौका मिला है हमको, ग्रीन लाइन ऊपर है, बाय का सिग्नल है। यहाँ पे हमने बाय किया, स्टॉप लॉस के पहले वाले ब्लॉक के लो पर लगाया और स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाओ, कहीं पे भी आपका हिट नहीं होगा। यहाँ तक आप चले जाओगे, पूरे 200 पॉइंट के आसपास का ये आपको प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि एक ब्लॉक 20 का है दोस्तों। तो आप ये पकड़ के चलिए, जितने ब्लॉक आपको मिलते जाएंगे वो 20-20 के मिलते चले जाएंगे। तो काफ़ी सिंपल है, जो कोई नया भी है वो भी कर सकता है। स्टॉप लॉस से ना डरे, 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। लेकिन ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए लगभग हज़ार पॉइंट के आसपास, 800 पॉइंट के आसपास का प्रॉफिट है। तो काफ़ी प्रॉफिटेबल और सिंपल स्ट्रैटेजी है, आप इसको पेपर ट्रेड कर कर ज़रूर ट्राई करिएगा।
फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो थोड़ा सा प्रैक्टिस करिए, पेपर ट्रेड करिए कुछ दिन के लिए। पेपर ट्रेड में अगर ये स्ट्रैटेजी आपको जमती है तो एक लॉट से ट्रेड करिएगा और आगे बढ़ जाइएगा। वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और कमेंट्स कर कर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी और हमारे चैनल पर आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको नोटिफिकेशन पे मिलती रहे। अगली वीडियो लेकर फिर हाजिर हो जाएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।